तो ISL Season 8 का मैच नंबर 17 होने जा रहा है North East United FC versus FC Goa. शाम साढ़े सात बजे फटोडा स्टेडियम पर ये मैच स्टार्ट हो जाएगा। आप अगर लाइव देखना चाहते हो मोबाइल पर तो आपको हॉटस्टार, जियो टीवी और वन Football पर मिल जाएगा। इसके अलावा आप अगर टीवी में देखना चाहते हो तो आपको स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क फॉलो करना पड़ेगा। तो इस बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं इस मैच के बारे में। इस मैच के हम लोग प्रीव्यू करेंगे, दोनों टीमों का अभी क्या न्यूज़ है, क्या स्टेक्स है, दोनों टीमों का क्या लाइनअप हो सकता है इस मैच पे, कौन से खिलाड़ी की साबित होगा, विनिंग चांसेस क्या रहेगा, इन सभी के ऊपर इस मैच से रिलेटेड चर्चा रहेगा। तो आपको अगर जानना है तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखते रहना। तो इस मैच पे एक तरफ है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी, जिन्होंने तीन मैचों में से दो मैच हारा है और अपना सीजन का शुरुआत बहुत ही खराब तरीके से किया है, अभी तक वो कमबैक नहीं कर पा रहा है। दूसरी तरफ एफसी गोवा का भी भाई वही हाल है, अपने पहले मैच पे हारा था, उसके बाद जमशेदपुर एफसी के खिलाफ भी कुछ खास परफॉर्मेंस इनका नहीं था। तो दोनों ही टीम भाई एक कमबैक मैच की खोज कर रहा है और यही हो सकता है दोनों टीमों के लिए कमबैक मैच। अगर यहाँ पर भाई एफसी गोवा परफॉर्मेंस अच्छा कर देता है, नॉर्थ यूनाइटेड एफसी थोड़ा अभी भाई इंजरी प्रॉब्लम के चलते जूझ रहा है, बहुत सारा इनके इंपॉर्टेंट खिलाड़ी मौजूद नहीं है, तो इसका फ़ायदा ले सकता है एफसी गोवा। लेकिन नॉर्थ यूनाइटेड एफसी भी भाई कमबैक कर सकते हैं, इनके पास भी दमखम है, इनका कोच भी अच्छा काम कर रहा है अभी फ़िलहाल, लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कमबैक करता है इस मैच पे और कौन अपने डिसअपॉइंटिंग रन अभी भी कंटिन्यू करता है। इसके बाद अगर दोनों टीमों का स्टेक्स देखा जाए तो भाई हाईलैंडर्स चाहेगा कि अपना एक कमबैक करे, क्योंकि लास्ट तीन मैचों में से उन्होंने सिर्फ दो मैच जीता है। बेंगलुरु एफसी के खिलाफ चार दो से हारा था, उसके बाद केरला ब्लास्टर्स एफसी के साथ ड्रॉ किया था और चेन्नई एफसी के खिलाफ हारा है। और अभी तक ISL के हिस्ट्री में नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का इस तरीके का खराब शुरुआत नहीं है। फर्स्ट तीन मैच इन्होंने जीता नहीं है। इससे पहले जितना भी भाई इन्होंने सीज़न खेला था, फर्स्ट तीन मैचों में से एक मैच इन्होंने कम से कम जीता है, लेकिन इस दफ़ा ऐसा कुछ नहीं हुआ है। और यहीं पर ये बात भाई ख़त्म नहीं हो रहा है कि तीन मैच हारा है, अभी इनका सिचुएशन और भी बदतर से बदतर हो रहा है, क्योंकि इनका जो स्ट्राइकर है भाई दसन ब्रोन वो इंजरी से जूझ रहा है। इसके अलावा इनके बैकलाइन में हमें तालमेल नहीं देखने को मिल रहा है, बहुत सारा सिचुएशन इनका गड़बड़ है और साथ साथ इनका भाई मिडफील्डर गल्लेगो को भी भाई इंजरी हो चुका है। तो बहुत सारा चीज़ यहाँ पर भाई अभी झेलना पड़ रहा है हाईलैंडर्स को और इनका सिचुएशन बदतर से बदतर होते ही जा रहा है। और ख़ास करके इस मैच पे भाई एफसी गोवा तो भाई उनके लिए एक बहुत ही बड़ा थ्रेट है, क्योंकि लास्ट शायद तीन सीजन से एक भी दफ़ा इन्होंने जीत नहीं हासिल किया है एफसी गोवा के खिलाफ। और इस मैच पे उस स्ट्रीक को भाई यहाँ पर तोड़ना चाहेगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी, लेकिन वो काम उनके लिए बहुत ही टफ है। दूसरी तरफ अगर एफसी गोवा को देखा जाए तो भाई एफसी गोवा का भी कुछ खास शुरुआत नहीं है। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का जिस तरीके का शुरुआत है उस तरीके का ही इनका भी शुरुआत है। लगातार दो मैच इन्होंने हारा है। अपने पहले मैच पे एक हेवी डिफीट इनको झेलना पड़ा था बिलो एवरेज परफॉर्मेंस के चलते मुंबई सिटी एफसी के खिलाफ। उसके बाद अनकरेक्टरिस्टिक डिस्प्ले के चलते जमशेदपुर एफसी के साथ इनको हार स्वीकार करना पड़ा। तो यहाँ पर भाई क्लियर तरीके से दिख रहा है कि एफसी गोवा का वर्स्ट एवर स्टार्ट है किसी भी सीजन का। बैक टू बैक दो हार कभी भी इन्होंने झेला नहीं है सीजन के शुरुआत में ही। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि वन फर्नांडो का टीम बहुत ही स्ट्रांग दिख रहा था। उन्होंने एक सेटलमेंट भी भेज दिया था डुरंड कप को जीतने के बाद सभी टीमों के पास, लेकिन जब भी भाई स्टार्ट हुआ सीजन बहुत ही ड्रास्टिकली सब कुछ चेंज हो गया है। यहाँ पर क्लियर तरीके से दिख रहा है कि एफसी गोवा बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है जो नया विदेशी का रूल आया है उसके रिगार्डिंग, क्योंकि आपको सिर्फ तीन ही विदेशी खिलाड़ी प्लेइंग इलेवन में शामिल करना है, तो बहुत ही सोच समझ कर करना होगा सभी टीमों को। लेकिन एफसी गोवा के ऊपर इसका इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा ही दिख रहा है। आपको क्या लग रहा है कि इस तरीके का ही क्या सिचुएशन है? मुझे तो लग रहा है कि विदेशी खिलाड़ी के चलते ही भाई इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन गया है। तो एफसी गोवा भाई इस मैच पे एक कमबैक करना चाहेगा और कॉन्फिडेंस इनको मिलेगा इस मैच पे, क्योंकि नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अभी तक इनको लास्ट तीन सीजन में हरा नहीं पाया है, तो कहीं ना कहीं एफसी गोवा के पास थोड़ा बहुत चांस है इस मैच पे कमबैक करने का। नेक्स्ट अगर टीम न्यूज़ की बात किया जाए तो भाई यहाँ पर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के लिए बहुत सारा ख़राब अपडेट है। इमरान खान, देसन ब्रोन ये दोनों ही भाई इंजर्ड है और लास्ट मैच में भाई गल्लेगो जो उनका स्टार खिलाड़ी है वही भाई अभी इस सीजन से ही बाहर हो चुका है अपने नी इंजरी के चलते। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि कितना बुरा सिचुएशन है इनका। कुछ बदलाव तो इनको जरूर करना पड़ेगा अपने प्लेइंग इलेवन में, साथ साथ अपने स्क्वाड में भी जब जनवरी ट्रांसफर विंडो आएगा। उसके बाद अगर मैं एफसी गोवा की बात करूँ तो एफसी गोवा की तरफ से भाई ब्रांडन फर्नांडिस अभी भी अनअवेलेबल है। अभी तक इनका हमें क्लियर कुछ पता नहीं चला है, लेकिन इस मैच के लिए तो भाई एकदम हंड्रेड परसेंट अनअवेलेबल है ब्रैंडन फर्नांडेज। इसके बाद चलिए हम देख लेते हैं कि हेड टू हेड का क्या मामला है दोनों टीमों के बीच। तो हाईलैंडर्स के साथ गेरुआज का टोटल अभी तक चौदह मैच हुआ है, जहां पर एफसी गोवा ने पांच दफ़ा जीत हासिल किया है, नॉर्थ यूनाइटेड एफसी दो दफ़ा जीत हासिल किया है और टोटल सात मैच ड्रॉ हुआ है। तो कुछ इस तरीके का ही इनका हेड टू हेड मामला है। अब चलिए हम देख लेते हैं दोनों टीमों का लाइनअप क्या होगा इस मैच के लिए। तो पहला अगर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के प्लेइंग इलेवन को देखा जाए तो आपको यहाँ पर बहुत सारा चेंजेस देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे खिलाड़ी अनअवेलेबल है। फॉर्मेशन फोर थ्री थ्री ही रहने वाला है। गोलकीपिंग में सुभाषिस रॉय और एज ए कैप्टन भी वो भाई इस मैच पे खेलेगा। उसके बाद डिफेंस लाइन पर प्रभात लाकरा, मसूद शरीफ, पैट्रिक और गुरजिंदर। मिडफील्ड में रहेगा खसा खमरा, हनन संटना और प्रज्ञान। उसके बाद विलियम रहेगा, मैथियस कोरियर और वीपी सुहेर। नेक्स्ट अगर एफसी गोवा की बात किया जाए तो इनका भी फॉर्मेशन सेम टू सेम होगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी जैसा। फोर थ्री थ्री गोलकीपिंग में रहेगा धीरज सिंह। उसके बाद Seriton Fernandes, Ivan Gonzalez, Ivan Dohling, Sanson Pereira, Glenn Martins, Edu Bedia और अलेक्जेंडर ये सभी भाई मिडफील्ड में काम करेगा। और अफ्रोन में आपको अल्बर्टो नोगेरा, सेवियर गमा और आयरम कबरेरा नजर आएगा। तो ये रहा मेरी तरफ से दोनों टीमों का प्लेइंग इलेवन इस मैच के लिए। अब चलिए हम देख लेते हैं कि कौन सा खिलाड़ी की होगा दोनों टीमों के लिए। नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से भाई की खिलाड़ी रहने वाला है VP Suer. Certainly VP Suer इस सीजन का बेस्ट फॉरवर्ड है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से। उन्होंने ही फर्स्ट मैच से ही अपना परफॉर्मेंस दिखाना शुरू कर दिया है और सभी टीमों के लिए बहुत ही बड़ा थ्रेट है। अपना वर्सेटिलिटी, उसके बाद अपना जो फ्लैंक स्विच एबिलिटी है वो बहुत ही कमाल तरीके से सभी को दिखाई दे रहा है। और उन्होंने भाई लास्ट मैच पे बहुत सारा बड़ा बड़ा चांसेस क्रिएट करके दिया था नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को, गोल भी लगाया था चेन्नई एफसी के खिलाफ और बेंगलुरु एफसी के खिलाफ जब पहला मैच खेला था वहाँ पर भी उनका बहुत ही बड़ा योगदान था। इन्होंने एक असिस्ट भी किया था और अच्छा खासा इनका भाई परफॉर्मेंस अभी दिखता है। और अगर बात की आज टॉप मोस्ट फॉरवर्ड के बारे में नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की, तो भाई अभी भी वीपी सुएर उसमें सबसे ऊपर है। और इसके बाद नेक्स्ट अगर एफसी गोवा की बात किया जाए तो एफसी गोवा के लिए मैं आयरम कबरेरा को चूज कर रहा हूं एज ए स्ट्राइकर। इनके कंधों पर भाई बहुत सारा जिम्मेदारी है, बहुत सारा एक्सपेक्टेशन है। इगोर अंगुलो के जगह इनको शामिल किया गया और इगोर अंगुलो ने किस तरीके से परफॉर्मेंस किया था एफसी गोवा में आपको उसके बारे में ऑलरेडी पता है। लेकिन मुंबई सिटी एफसी के खिलाफ पहले मैच पे बहुत ही ज़्यादा इन्होंने स्ट्रगल किया था, लेकिन हमें थोड़ा कमबैक देखने को मिला है जमशेदपुर एफसी के मैच पर। बेंच से आकर उन्होंने एक गोल किया था, छोटा सा कैमियो था लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव था, जिसके चलते भाई उनका थोड़ा बहुत फॉर्म देख के मैं आपको उनके ही टीम का की खिलाड़ी बता रहा हूँ आयरम कबरेरा को। और इसके बाद चलिए मैं आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ। तो पहला फैक्ट है कि भाई एफसी गोवा और नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अपने एक दूसरे के विरुद्ध टोटल सात ड्रॉ खेला है, जो कि किसी भी अन्य टीम के तुलना से भाई सबसे ज़्यादा ड्रॉ है। उसके बाद नेक्स्ट फैक्ट है कि भाई एडू विद्या और गल्लेगो लॉन्गेस्ट सर्विंग विदेशी खिलाड़ी है अपने क्लब का। एडू विद्या भाई बहुत सालों से यहाँ पर रह रहा है एफसी गोवा में और गल्लेगो भी भाई बहुत सालों से यहाँ पर रह रहा है। शायद गल्लेगो का चार साल होने जा रहा है, लेकिन इस सीजन में भाई वो फिर से नहीं खेल पाएगा अपनी इंजरी के चलते। और एफसी गोवा अभी तक भाई इस फिक्सचर में टोटल सत्ताईस गोल लगाया है और नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने अठारह गोल लगाया है चौदह मैचों में। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि चौदह मैच इन्होंने खेला है एक दूसरे के विरुद्ध, तो चौदह मैच खेलने के बाद सत्ताईस गोल एफसी गोवा की तरफ से है और अठारह गोल है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का। तो ये रहा इस मैच से रिलेटेड कुछ फैक्ट। अब चलिए हम बात कर लेते हैं विनिंग चांसेस के बारे में। तो यहाँ पर मैं भाई चूज कर रहा हूँ एफसी गोवा को। एफसी गोवा कहीं ना कहीं थोड़ा बेटर सिचुएशन में नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तुलना में, तो एफसी गोवा का जीतने का चांस ज़्यादा है इस मैच पर। एफसी गोवा का जीतने का चांस रहेगा यहाँ पर 55%, नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का रहेगा 44%। आप लोग भी अपना राय जरूर शेयर करना विनिंग चांसेस को लेकर। फिलहाल के लिए वीडियो कहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।